आई हेलो एवरिवर्न आज हम इम्मूनिटी के बारे में समरी में डिसकस करेंगे तो हमने पहली जो लेक्चर मैंने डिलीवर किया था उसमें आपको मैंने बताया था टाइप्स of धिक है उसमें हमने डिसकस किया था कि जो innate immunity होती है वो क्या होती है और acquired immunity होती है वो क्या होती है Corinthian innate के बारे में हम यहाँ पे main points में वो दुबारे से discuss कर लेते हैं innate immunity के बारे में हमने देखा था कि यह non recognition होती है इसकी कोई recognition नहीं होती इसकी ठीक है क्योंकि ये कोई भी antigen को जो body के अंदर हमारे enter करेगा disease होएगी तो उसको recognize नहीं कर पाएगा कि किस type का antigen है ये bacteria है virus है या other type का कोई microorganism है ठीक है इसको सारे एक जैसे ही लगेंगी दूसरा क्या है ये non specificity show करेगा non specificity मतलब किसी के लिए specific नहीं होगा कोई bacteria एंटर कर गया है कोई virus एंटर कर गया है या other pathogen एंटर कर गया है तो ये उसी time active हो जाएगा ऐसा नहीं है कि virus आएगा तब ही active होगा या कुछ suppose करो A antigen आगया तब active करेगा B antigen आगया तब active करेगा ऐसा कुछ भी नहीं होता इसमें ठीक है तो ये non specific होता है और इसके अंदर कोई memory cell नहीं बनते हैं इसमें ऐसा कुछ नहीं है कि इसको एक बार training दी तो वो हमेशा इसको याद रहेगी ठीक है और इसके अंदर और हमने क्या देखा था इसके अंदर की जो innate होता है innate immunity होती है वो first line defense mechanism शो करती है मतलब क्या है कि कोई भी pathogen अगर हमारी body के अंदर enter करेगा तो सबसे पहले वो क्या है हमारी skin हमने example देखा था innate immunity के अंदर जो हमारी skin होती है वो क्या है innate immunity के अंदर आती है तो सबसे पहले कोई भी pathogen अगर enter करेगा तो वो हमारे innate immunity को pass करेगा तो सबसे पहले innate immunity आती है उसके बाद वो acquired immunity आती है ठीक है तो जो भी कोई antibody हमारी body के अंदर enter करी तो सबसे पहले उसको skin को pass करना पड़ेगा और skin क्या है innate immunity के अंदर आती है वो second line of defense mechanism होती है जब innate कोई भी हम मैंने आपको बता है था कोई भी antigen अगर body के अंदर enter करेगा तो सबसे पहले वो innate immunity उसको सबसे पहले देखेगी उसके बाद अगर innate immunity उसको नहीं मार सकती तो उसके बाद में क्या है acquired immunity एक्टिव हो जाती है और वो उसको मारेगी ठीक है तो एसा होता है तो कोई भी किसी भी type का antigen first time अगर enter करेगा तो उसको innate immunity को पास करना ही पड़ेगा उसको उसमें से जाना ही पड़ेगा ठीक है तो यह हमने इसके एक्जमपल भी देखे थे innate immunity के skin, body temperature, stomach, acyl ठीक है जो acid होता है बोड़ी के अंदर वो यह सारा कुछ देखा था हमने और हमने यह भी बात करी थी कि जो innate immunity होती है वो by birth डवलप हो जाती है जब हम पैदा होते हैं तब ही से हमारे अंदर यह immunity आ जाती है ठीक है और उसके बाद में हमने बात करी थी कि acquired immunity के अंदर आपने जो भी points अपने रखे थे innate के अंदर वो सारे के सारे क्या है acquired में अपोजिट होएंगे मतलब वो क्या था innate क्या थी non specific थी तो acquired क्या होएगी specific होएगी और acquired में क्या है memory cell बनेंगे innate के अंदर कोई memory cell नहीं बन रहा था memory cell के बारे में हमने कल discuss कर लिया था अगर body के अंदर enter करेगा तो acquired क्या करेगी उसको specify करेगी यह virus है bacteria है या कोई other pathogen है तो उसको specify करने की power उसके पास होती है innate के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं होता वो सभी को एक जैसा समझेगी ठीक है यह हमने बात की थी कल भी अब आगे next type के बारे में अगर आगे हम क्या है next adaptive immunity भी बोलते हैं अब acquired या adaptive immunity के भी again type होते हैं तो इसके दो टाइप further दो टाइप में डिवाइड होती है यह एक तो natural एक तो natural immunity और दूसरी क्या होती artificial तो हम सबसे पहले natural के बारे में बात करेंगे फिर हम artificial के बारे में आप अपनी copy में सासाथ में notes बना लेना तो natural immunity artificial अब आपको यह पता है कि जो acquired और adaptive immunity है वो हमारे बर्त के बाद हमारे अंदर acquired होती हैं acquire मतलब बाद में आती है वो ठीक है वो बर्त के ताइम वर्त के साथ हमारे अंदर नहीं आती हमें पैदा करनी पढ़ती है बाद में ठीक है तो यह दो type की होती है natural और artificial नेचरल में क्या में कोई met ठापो सत्वर्शुम्रा, अरूसल्ष में एक्टिवेशन Pit, फीवं एक्टिवेशन किया है सब्सक्राइब में पिलंगुज्ट नेन आप आतीज्वेशन के लिए ड कोई हो गया अगर हम देखेए अप्टिवेशल के अरूसल में क्या होगा की artificially हमें develop किया जैसे हमें कोविड हो गया तो कोविड से बंचने के लिए हमने कोई वैक्सीन ले ठीक है vaccination करते हैं तो आपको पता है vaccination के टाइम आपको fever होता है तो जो vaccination की time आपके अंदर fever आया ऊप क्या है डवलप किया वह ऐसा नहीं कि कोवीड हुआ कि सब्यवाइन कर सकते हैं और आगे फरतर टू-टाइप की होती है । है । हरड़ नाईचरल इक्टिव इम्यjmुनिटी है है को याग स्कते ह्टॉर एक्टिव इम्यूनिटी और एक्टिव इम्यूनिटी iwn वह सब्यूर्ट नहीं नाक्तिव जर्द फैसिटीर एक्टिव में ऐसा होता है कि कोई एंटीजन इंटांटिजन है मुतलब क्या है कि हमारी बोडी के एंदर स्पैंटेनिसल्टी जिंटर कर जाएगा मतलब अपने आप नेच्रलिल बोडी के उंदर आगया जैसे हमें कोविड हो गया तो कोविड में क्या हो गया एंटीजन आया तभी हमारी body को fever हुआ तो वो natural के अंदर आगया passive के अंदर क्या हो गया passive के अंदर ऐसा हो गया जो natural के अंदर जो active है ना active type उसके अंदर क्या है हमारी body को energy लगाने पड़ीगी कोई antigen body के अंदर enter किया तो क्या है fever हो गया उससे लड़ने के लिए body क्या है अपनी energy लगाएगी बट जो passive होता है उसमें ऐसा नहीं होता body को कोई energy लगाने की जरूरत नहीं होती ठीक है जैसे क्या है हम पैदा होते है तब ही हमारे अंदर क्या होता है जब हम पैदा होते है तब हमारे अंदर कोई immune system डवलप नहीं हो पाता है innate के अलावा तो क्या होता है उस time acquired हमारे पास नहीं होता है तो acquired उस time आता है तो हमें किसे मिलता है हम माता से लेते हैं अपनी मदर से लेते हैं जब उसके अंदर क्या होती है अधर का जो मिलक होता है उसके अंदर IGA antibody होती है जिसको हम क्लोस्ट्रोजम बोलते हैं तो हमें क्या है antibodies अपनी आप मिल गई आप जैसे क्या है active में क्या था कोई antigen enter किया तो antibodies जो body की है वो active करने के लिए energy लगानी पड़ी बट पैसिव के अंदर ऐसा कुछ भी नहीं हुआ पैसिव के अंदर क्या है मदर ने हमें डारेक्ट एंटी बोडी दे दी आई जी ए ठीक है और हमारी बोडी को पैथोजन के खिलाफ लड़ने के लिए हमारे अंदर पावर आ गए तो दोनों में क्या फर्क देखा हमने कि एक्टिव में एनर्जी का इंवोल हुआ और पैसिव में कोई एनर्जी नहीं हुए अब आप अच्छे से समझ गी होंगे और अच्छे से याद कर पाएंगे नेचरल इम्मुनिटी के टाइप उसके बाद में आर्टिफिशल इम्मुनिटी के भी फर्दर टू टाइप होते हैं एक तो एक्टिव और एक पैसिव तो हम बात करते हैं हम डिसकस करते हैं एक्ट जो artificial होती है, वो further two type की immunity होती है, एक तो होती है active, फिर से active होती है और एक होती है passive, ठीक है, active होती है, उसमें क्या है, वोई बात है, energy की requirement होगी, energy हमारी body को लगानी पड़ेगी, और passive में क्या होगा, कोई energy लगानी नहीं पड़ेगी, तो सबसे पहले passive को समझते हैं, यह आप कोई जिली समझाएगी, उसके बाद में active की बात करेंगी, अब जैसे हमने कोई antibody body के अंदर direct डाल दी, तो हमें कोई energy नहीं लगानी पड़ी, तो उसमें क्या हो गया, वो passive हो गई, पैसिव में जैसे हमें snack ने bite कर ली, dog ने bite कर लिया, तो उस time ऐसा तो है नहीं, कि हमें हमा तो उस time क्या होगा, हमें कोई antibody प्रवाइड करनी पड़ेगी direct उसी time, तो क्या है हमारी body ने उसको लिया और हमारी body को कोई energy नहीं लगानी पड़ी, ठीक है तो ये passive के अंदर आ गया, active के अंदर फिर हम बात करते है, artificial जो immunity होती है, उसके अंदर दो टाइप की फिर से आए और body को खुद अपनी antibodies को develop करना पड़ेगा, passive में क्या था, हमने direct अपनी body के अंदर antibodies डाल दी थी, बट active में क्या है, ऐसा नहीं होगा, उसको अपनी antibodies, अगर कोई antigen आया, तो उसके against लड़ने के लिए अपने आप antibodies को active करना पड़ेगा, तो उसके लिए energy लगेगी, तो य हमारी antibodies को activate कर पाए वो, ठीक है, artificially हमारे अंदर क्या है, direct कोई antigen को, sorry, direct कोई antigen को enter करा दिया जाता है, बोड़ी में, कोई भी antigen अगर body के अंदर enter करेगा, तो body को ऐसा लगेगा, कि कोई बाहर से कोई अंजाना महमान आ गया है, जिसको हम जानते ही नहीं है, तो body क्या है, अब हमारे घर में कोई ऐसा अंजान आदमी आ जाएगा, तो हम क्या करेंगे, एकदम उसको पहचानने की identify करने की कोशिस करेंगे, ठीक है, हम active हो जाएंगे, वैसे ही क्या है, हमारी body के अंदर कोई pathogen आ गया, जिसको body जानती ही नहीं है, तो वो active होएगी और antibodies को क्या है, release करेंगे, तो antibody को active करने के लिए हमारी body के अंदर क्या है, direct antigen को डाला जाता है, तो वो antigen क्या है, दो तरह की होते हैं, जो हमारी body के अंदर डाले जाते हैं, एक तो क्या होते है, dead antigen, मतलब मरे हुए antigen को body के अंदर डालेंगे, एक क्या होगा, live attinuated antigen, मतलब जिंदा antigen को हम बोडी के अंदर एंटर करवा देते हैं ठीक है जैसे आपने देखा होगा कि कुछ वैक्सिन्स ऐसी होती है जिसके अंदर क्या होता है डेड एंटिजन को डालते हैं तो वो क्या होती है जैसे एचाईवी की वैक्सिनेशन होती है एचाईवी अगर इम्मिनुटी हमें दी जाती है तो उसके अंदर क्या है हमारी बोड़ी के अंदर dead antigen inter करवाया जाता है फिर उसके memory cell active हो जाएंगे एंटी बोड़ी क्या होगी उन्हों जो antigen जो आमने बाहर से डाला है उसको क्या है identify करेगी और वो उसको एक्जम्पल ले लिया डेड़ का, की HIV का और live का क्या example होगा, live के अंदर अगर हम बात करें, तो इसके अंदर जैसे हम polio की दवाई देते हैं, वो इसका example हो गया, ठीक है, इसके अंदर क्या है, हम live antigen को body के अंदर entry करवाते हैं, और फिर live antigen body के अंदर जाएगा, तो फिर क् अधिया देड़ होता है अगर हम देखें तो साइड इफेक्ट भी होंगे दिखो जैसे डेड़ एंटिजन है उससे कोई हामफूल इफेक्ट नहीं होगा मैं ऐसा भी हो सकता है कि अगर हमने लाइव एंटिजन बोडी के अंदर एंटर करवाया तो हमें क्या डिजीज भी है ट्रांसलेशन भी कर सकता है और मल्टिप्लिकेशन भी कर सकता है ठीक है तो उससे क्या है कोई हमारी बोडी के अंदर डिजीज भी हो सकती है ठीक है तो डिजीज होने की बज़े से क्या है हमें कोई और मलब हमारे लिए क्या है यह हामफूल इफेक्ट भी पैदा करती है बट जिसके अंदर हमने dead antibody डाली है उसके अंदर क्या है ना तो कोई transcription होती ना translation होती ना वो multiply कर पाता है तो उसके अंदर क्या है disease होने की chances कम रहते हैं तो ये क्या है dead antigen का हमें benefit मिल जाता है live antigen के अंदर डालने के अंदर क्या है हमें एक harmful effect होता है कि हमारी body के अंदर disease कोज कर सकता है तो अब क्या है अब दोनों के अंदर difference देखो तो क्या है कि जो dead antigen हमने body के अंदर डाला उसके अंदर ये क्या है active जो artificial immunity है उसके type है तो जो हमने dead है वो क्या है not able to transcription, translation और multiplication वो ना तो multiply कर पाएगा ना वो translation कर पाएगा ना वो transcription कर पाएगा तो क्या है उसके लिए हमें booster dose की requirement होगी मतलब क्या है इस antigen को हमारी body के अंदर बार बार हमें डालने की जुरूत होएगी तो बार बार डालने का मतलब booster dose हमें बार बार multiple time क्या है required होएगी body के अंदर बार बार डालने पड़ेगी जबकि live antigen के case में क्या होगा कि उस case में वो क्या है transcription भी कर सकता है, translation भी कर सकता है और multiplication भी कर सकता है तो उस case में क्या है हमें multiple dose की requirement नहीं होती एक बार हमने dose उसको दे दी तो फिर वो क्या है antigen हमेशा के लिए body के अंदर काम करेगा तो क्या है मैं ये समझ रही हूँ मेरी तरफ से की आपको immunity के types अच्छे से समझ आ गए होंगे अगर नहीं भी आपको कुछ मैंने बहुत जल्दी जल्दी में वीडियो बनाई है मेरे पास time कम था इसलिए तो अगर आपको अच्छे से समझ नहीं है तो आप क्या है दीरे दीर इसकी volume या इसकी speed कम करके आप अच्छे से ध्यान से समझ लेना और अपने अलग से कोपी में अपने handwritten notes बनाना handwritten notes बनाओगे तो आपको क्या है ये matter याद रहेगा और आपको बाद में कभी जुरूत पढ़ेगी revise करने के लिए तो आपको समझ भिया जाएगा अगर आप दूसरे के notes से समझोगे तो आपको क्या है बाद में याद नहीं रहता और आप गलत याद करोगे तो अभी जो मैंने बोला है उससे अपने notes बनाना और मैंने जो आपको दिखाया है उस matter को लेके भी आप अपने notes बना सकते हैं अब देखो मैंने आपको ऐसे भी वीडियो अगर आपको अच्छा लगे तो सब्सक्राइब और लाइक कर देना सब्सक्राइब और लाइक करने के लिए इसलिए बोलते हैं क्योंकि हमें क्या है अच्छा लगता है और आपको notification भी मिलते रहेंगे और मुझे भी अच्छा लगेगा कि मेरा lecture किसी ने देखा ह उनको अच्छा लगे ठीक है और फिर और बनाने का भी मन करेगा ओके बाई